सो well well, और बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो इस साल अपने ruk jana nahi yojna के एग्जाम्स देने वाले हैं और एग्जाम्स के बाद में आप लोगों का आएगा रिजल्ट। बट रिजल्ट के पहले यार जो बच्चे नए हैं, पहली बार ruk jana nahi yojna के एग्जाम्स दे रहे हैं, तो यार मार्कशीट को लेकर ना उनके मन में बहुत सारे सवाल ऐसे आते हैं जिनसे उनको घबराहट होती है कि भाई हमारी मार्कशीट बोर्ड जो एग्जाम्स होते हैं मेन एग्जाम्स उनके कंपेयर किया जाए उससे तो कैसी दिखती है, क्या-क्या चीजें उसमें मेंशन होती हैं, क्या होता है क्या नहीं होता है, क्या उस मार्कशीट से हमें दिक्कत तो देखने को नहीं मिल सकती क्योंकि वो जो मार्कशीट होती है वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है। तो आज के इस वीडियो में तुम्हारी मार्कशीट भी मैं तुम्हें दिखाने वाला हूं कि एक्चुअल ruk jana nahi yojna की मार्कशीट होती कैसी है, क्या-क्या उसमें डिफरेंट होते हैं एज कंपेयर टू आपकी जो बोर्ड की एग्जाम्स की मार्कशीट है उसके मुकाबले। तो बहुत कुछ मैं आपकी मार्कशीट को लेकर सवाल करने वाला हूं, जवाब भी देने वाला हूं, तो भाई इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड अगर चैनल पे नए हो तो भाई ऐसे ही MP बोर्ड से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा रीति रिवाज के अनुसार। तो बढ़ते अपने वीडियो में, साथ में Telegram Group का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, जाके Telegram Group भी ज्वाइन कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं बात करता हूं आपकी ruk jana nahi yojna की मार्कशीट के बारे में कि एक्चुअल तुम्हारी जो मार्कशीट है कैसी दिखती है। बहुत सारे लोगों को शायद थोड़ी ब्लर दिख सकती है क्योंकि स्क्रीन बड़ी है तो यहाँ पे थोड़ा ब्लर यहाँ पे आ रहा है। आप क्या कर सकते हो, वीडियो की क्वालिटी को थोड़ा बढ़ा लीजिएगा। सबसे पहले मैं बात करूं कि इसमें क्या मेंशन किया होता है। इसमें जो होता है भाई साहब आप लोगों का यहाँ पे वो एक चीज कॉमन चीज जो होती है वो होती है आप लोगों की, यहाँ पे लिखा रहता है Madhya Pradesh state open school education board Bhopal. यहां पे क्या है आपकी, अगर आप बोर्ड एग्जाम्स की main copy main sorry marksheet देखोगे तो उसमें लिखा रहता है board of secondary education Madhya Pradesh Bhopal. यहां पे और इसमें और इसमें अगर आप डिफरेंट देखोगे तो क्या डिफरेंट है, यहां पे लिखा हुआ है कि state open school education board और यहां पे लिखा हुआ है ओनली सेकेंडरी है या फिर आपका जैसे कि ये तो भाई ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट है, बट इसमें सिर्फ एजुकेशन मध्य प्रदेश भोपाल लिखा होता है और यहां पे स्टेट ओपन मेंशन दिया होता है। अब इसके नीचे में क्या लिखा रहता है, हाई स्कूल सर्टिफिकेट परीक्षा लिखा हुआ है। उसके बाजू में ये कौन से वक्त में आपकी दी गई है, जैसे कि ये जो मार्कशीट है दिसंबर 2017 की है, मैं आपको एग्जांपल के लिए समझा रहा हूं, सेम यही मार्कशीट आती है। तो इसमें लिखा हुआ है दिसंबर 2017। आप लोगों को पता होगा कि ruk jana nahi yojna के दो बार एग्जाम्स होते हैं। एक एग्जाम जो होता है आपका जून जुलाई महीने में होता है और दूसरा जो एग्जाम होता है सेकंड अटेम्प्ट वो आपका दिसंबर महीने में आता है। बट इसमें जो होता है दिसंबर वाले एग्जाम्स में उसमें आपका साल ऑलरेडी बर्बाद हो जाता है, तो आपको वो सब नहीं सोचना। अगर आप दे रहे हो परीक्षा तो आपको आपके में यहाँ पे क्या लिखा रहेगा, जैसे जुलाई में जून में परीक्षा हो रही तो यहाँ पे जून 2023 लिख के आएगा। ओके, और यहाँ पे आप देखोगे तो हाई स्कूल सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन अंक सूची सह प्रमाण पत्र मार्कशीट कम सर्टिफिकेट ये लिखा होता है। साथ में आपके कॉलम में आप देखोगे तो परीक्षा केंद्र क्रमांक आपका सेंटर नंबर दिया होता है। सेंटर नंबर के साथ में यहाँ पे आप लोगों का एक चीज और दिया होता है, वो चीज मैं तुम्हें बता देता हूं क्या होता है। यहाँ पे लिखा रहता है योजना, एक योजना का ऑप्शन आता है, योजना में लिखा रहता है जैसे कि ये जो है सेकंड चांस की मार्कशीट है तो इसमें लिखा हुआ है ruk jana nahi टू, आपके में सिर्फ यहां पे लिखा रहेगा ruk jana nahi. और सेकंड चीज यहां पे जो है एक कॉलम में लिखा रहता है अटेम्प्ट। ये जो अटेम्प्ट मतलब क्या लिखा होता है, अटेम्प्ट मतलब आपने फर्स्ट अटेम्प्ट में ये परीक्षा क्लियर की है, सेकंड अटेम्प्ट है इस बंदे की जो है भाई सेकंड अटेम्प्ट की मार्कशीट है, तो यहाँ पे सेकंड लिखा है, बट आप अभी फर्स्ट टाइम दे रहे हो, आपकी मार्कशीट में फर्स्ट टाइम लिखा रहेगा। अब जो है यहाँ पे लिखा रहता है रोल नंबर, और यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपका रोल नंबर साइड में दिया होता है, सेम आपके जैसे कि बोर्ड एग्जाम की जो मार्कशीट होती है उसमें भी ये चीजें दी रहती है। लेकिन यहाँ पे जो होता है आपके बोर्ड एग्जाम्स की मेन जो मार्कशीट रहती है उसमें केंद्र क्रमांक, संस्था क्रमांक, नामांकन पंजीयन क्रमांक, इनरोलमेंट नंबर आपका रहता है, आप प्राइवेट हो रेगुलर हो वो मेंशन होता है, और रोल नंबर मेंशन होता है। लेकिन यहाँ पे आपकी योजना का नाम भी मेंशन होता है कि कौन सी योजना है, ruk jana nahi yojna है, कौन सा अटेम्प्ट आपने दिए हो वो दिया रहता है। साथ में साइड में भाई आपकी प्यारी सी एक फोटो रहती है, वो फोटो तो पता है सबको कि भाई आधार कार्ड में और मार्कशीट में आज तक किसी की फोटो अच्छी नहीं आई, तो वो आप लोगों की यहाँ पे दी रहती है। थोड़ा नीचे हम बढ़े, थोड़ा नीचे में आप लोगों को क्या दिया होता है, मैं मेन मेन चीज तुम्हें अच्छे से क्लियर समझा रहा हूं ताकि तुम्हारे कोई भी डाउट जो है वो बिल्कुल भी ना रहे। यहां पे आप देखोगे तो नीचे में आपका नाम लिखा रहेगा, आप कुमारी हो, कुमार हो, श्री हो, श्रीमती हो, क्या हो, जो भी हो वो आपका यहाँ पे लिखा रहेगा। आपके पिता पति का नाम, भाई पति का नाम इतने छोटी एज में कहां से शादी हो जाती, हो भी जाती है अल्ट्रा लीजन लोगों की, तो यहाँ पे पिता का नाम आपका दिया होगा अगर आपकी शादी नहीं हुई है और पति नहीं, आपके पिता नहीं और पति का नाम अगर आपने मेंशन नहीं किया, ठीक है। और मम्मी का नाम आपका रहेगा यहाँ पे, और आपकी जन्म तिथि रहेगी। उसके बाद में आपका यहाँ पे एक बार हिंदी में लिखा रहेगा, एक बार इंग्लिश में लिखा रहेगा। ओके, उसके बाद में तुम नीचे अगर इस मार्कशीट को देखो तो यहां पे तुम्हारा क्या रहेगा, फिर तुम्हारा कौन सा जो स्कूल का सेंटर था वो रहेगा। जैसे इस बच्चे का था government MLB girls school Barakheda Bhopal, ये इसका था, ठीक है। और उसके बाद में आपके सब्जेक्ट वाइज मार्क्स रहेंगे, आपके कितने मार्क्स का, जितने मार्क्स का आपका पेपर है, जैसे इसका 100 मार्क्स का 2017 में पेपर होते थे, अब तो कम हो गए। और उसके बाद में आपका जो है सैद्धांतिक थ्योरी में आपको कितने मिले थे, और उसके बाद में इस बच्चे का जो है सोशल सॉरी साइंस में आ, हाँ साइंस में इसका प्रैक्टिकल हुआ था तो प्रैक्टिकल के इसको 8 मार्क मिले थे, वो ही बताया गया है। उसके बाद में आपके पूरे टोटल मार्क बताए गए हैं सैंतीस, चौंतीस, छब्बीस, छत्तीस, सैंतीस और पैंतीस। और ये जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि टोटल यहाँ पे लिखा है। इस बच्चे का जो है थ्योरी में ये बच्चा आ, फेल हो गया था, बट यहाँ पे क्या हुआ आ, कि प्रैक्टिकल और उसका थ्योरी मिला के उसको उनचास मार्क्स मिल गए थे, तो ये पास हो गया। तो ये भी तुम्हारा हो जाता है, तुमको इतनी अच्छी चीज है कि तुम्हारा प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों मिला के भी तुम पास हो सकते हो। 26 मार्क्स इसने टोटली लाया था तो भी ये पास ही था वैसे भी, ठीक है। उसके बाद में ये था आपका 228 इस बंदे के बने हुए थे और ये थर्ड डिवीजन से पास हुआ था, ऐसा आपका लिखा होता है। अब यहाँ पे गौर करने वाली चीज क्या होती है, वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों के लिए। ये यहाँ पे लिखा रहता है कि यह अंक सूची सह प्रमाण पत्र सभी मान्य होगी, जबकि इसमें परीक्षा केंद्र प्रचार के स्याही के हस्ताक्षर एवं पद मुद्रा ही जो है एप्लीकेबल होगी। मतलब कि आपका जो है हस्ताक्षर और आपके जो जहां आपका सेंटर था वो सेंटर वालों का यहाँ पे दिया रहता है हस्ताक्षर की, ये सेंटर में आपने दिए थे। आपकी स्कूलों की क्या होती है कि जो मेन बोर्ड की आपकी मार्कशीट होती है उसमें आप लोगों के जो सिग्नेचर होते हैं वो आपके प्रिंसिपल करते थे। बस यहाँ पे आपके प्रिंसिपल नहीं करेंगे, यहाँ पे आपके कौन करेगा, जिस सेंटर में आप परीक्षा देने गए हो उसके सेंटर वाले ही आपकी मार्कशीट में सिग्नेचर करते हैं। सेम अगर आप देखोगे तो ये कुछ इस तरीके से आप लोगों की होती है, किसकी, ये होती है आपकी बोर्ड वालों की मार्कशीट। तो आई होप मार्कशीट से जुड़े तुम्हारे बहुत सारे जो सवाल थे, मार्कशीट कैसी दिखती है, मैंने बेटर अपने तरफ से जितना हो सकता है एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। फिर भी फिर भी कोई डाउट जा रहा है तो भाई बिल्कुल आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके कमेंट का सॉल्यूशन बिल्कुल आपको बता दूंगा। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना था, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद। एंड अगर चैनल पे नए हो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा रीति रिवाज के अनुसार ऐसी MP बोर्ड से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए। साथ में अभी तक अगर आपने अब तक ट्वेल्थ आप वेट कर रहे हो अच्छी यूनिवर्सिटीज का और ruk jana nahi yojna में आपकी best university sorry best marks आ जाते हैं, तो मैंने MP के अंदर में टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहां से जाके आप विजिट करके हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप भी अचीव कर सकते हैं। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना था, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।